सभी प्रकार की OCD अब हो जाएगी ठीक, क्योंकि सात दिवसीय Bhagavad Gita therapy course offline Sirsa Haryana में होने जा रहा है। डेट और समय और स्थान जानने के लिए मुझसे आप कभी भी बात कर सकते हैं। OCD में विचार आते हैं और विचार हमारे साथ क्या करते हैं, विचार हमारा क्या हाल करते हैं और इन विचारों से निपटने का, भगाने का सुपर हिट फॉर्मूला क्या है, वो भी आज की इस वीडियो में आप जान लेंगे। तो मानो तो मौज है, वरना समस्या तो हर रोज है। मैं Rajender Jodhpuria, मनोवैज्ञानिक, आज की इस वीडियो में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। एक डेमो के माध्यम से समझिए कि विचार OCD में क्या हाल करते हैं। जैसे मेरे हाथ में ये छलनी है, इसमें मैं पानी डालता हूं, पानी डाल रहा हूं लेकिन छलनी भर नहीं रही है, पानी इसमें से निकल जाता है। पानी क्यों निकल जाता है ये तो आप जानते ही हैं कि ये पानी रोकने के लिए नहीं बनी है। इसमें जितना मर्जी पानी डालो, पानी इसमें इकट्ठा होगा ही नहीं, पानी नीचे गिर जाएगा। इसी प्रकार हमारे मन में भी बहुत से छेद हो जाते हैं, उन छेद में से एनर्जी निकलती रहती है और ये नेगेटिव विचार, डरावने विचार, गंदगी वाले विचार, भगवान से संबंधित विचार ऐसे छेद हैं जो मन के अंदर हो जाते हैं और सारी ऊर्जा इसमें से निकल जाती है और मन ऊर्जा रहित तो हो जाता है। तो जिसके अंदर OCD वाले विचार आते हैं, जितनी भी प्रकार की OCD हैं, वो सभी विचार छेद का रूप होते हैं। मन की एनर्जी को क्या कर देते हैं, चूस लेते हैं। मन खाली हो जाता है, मन एनर्जी रहित तो हो जाता है, ऊर्जा विहीन हो जाता है। तो ये विचार ऐसा हाल करते हैं, इंसान को खाली कर देते हैं। अब बचने का तरीका जान लीजिए कि इन विचारों पर ध्यान देना बंद कर दीजिए। इन विचारों को आने दें, जाने दें, जितने आते हैं उतने आने दें, इनका सामना करें और इनको गाली भी दें कि OCD वाले साले कुत्ते कमीने विचारों आ जाओ, मैं तुम, मैं तुम्हारा सामना करूंगा। जब आप इस तरह से बोलते हैं तो एक बार तो घबराहट बढ़ेगी, एंजाइटी बढ़ेगी, लेकिन धीरे-धीरे स्लो हो जाएगी। इस फार्मूले से मैंने हजारों लोगों को ठीक किया है, आप भी अप्लाई करिएगा। अगर कोई भी समस्या आए तो मुझसे बेझिझक बात कर लीजिएगा। मानो तो मौज है, वरना समस्या तो हर रोज है।